नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Supriya Dutta और आज एक ऐसी होमियोपैथिक दवा के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ जो कि लगभग लगभग हर तरह की सेक्सुअल प्रॉब्लम्स में काम में आती है।
अगर किसी का पीनस में ढीलापन रहता है, नसें कमजोर हो चुकी है, लिंग की साइज छोटा हो चुका है, सिकुड़ चुका है, या शीघ्र पतन की बहुत ज्यादा समस्या रहती है किसी को, या मान लीजिए किसी में सेक्स करने की इच्छा ही नहीं होती है, काम वासना करने की जो इच्छा होती है वो बिल्कुल नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में भी ये मेडिसिन बहुत ही बढ़िया रोल प्ले करती है। या इसके अलावा अगर किसी पुरुष में अगर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी हो जाए या फिर बॉडी में एल एच एफ एस एच जो महिला हार्मोन होती है वो अगर बढ़ जाए, तो इस तरह की हार्मोनल चेंजेस के कारण से भी सेक्सुअल प्रॉब्लम काफी होते हुए देखा गया है। तो फिर उस बंदे को हम लोग ये मेडिसिन बिल्कुल रेकमेंड कर सकते हैं। इससे पुरुषों वाली हार्मोन जो होती है जिसे हम लोग टेस्टोस्टेरोन बोलते हैं वो भी बूस्ट होता है। इसी के साथ जो महिला हार्मोन होती है एल एच एफ एस एच उसका लेवल भी गिरता है, रिड्यूस होता है। इसके अलावा अगर आपका शुक्राणुओं में अगर कमी पाया जाए, अगर आपका स्पर्म काउंट अगर लो है, डॉक्टर ने आपको बोल दिया कि आपका स्पर्म मॉर्फोलॉजी ठीक नहीं है, मोर्टेलिटी ठीक नहीं है
और आप इसलिए बाप भी नहीं बन पाएंगे, तो शुक्राणुओं को कमी को ठीक करने के लिए भी हम लोग इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसे भी बहुत लोग हैं जो लोग बहुत ही मानसिक तौर पे परेशान रहते हैं, तनाव, स्ट्रेस बहुत ज्यादा रहता है, जिसका बुरा इम्पैक्ट हमारा सेक्सुअल लाइफ में पड़ता है। तो फिर इस तरह का तनाव को ठीक करने के लिए, कम करने के लिए और सेक्सुअल लाइफ को फिर से अपना पटरी पे लाने के लिए भी हम लोग इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको बहुत ज्यादा घबराहट होती है सेक्स करने से पहले, बहुत ही तेजी के साथ हार्ट बीट बढ़ जाता है, जिसे हम लोग इंग्लिश में परफॉर्मेंस एंजाइटी कहते हैं। ये जो बंदा है दूर भागता रहता है सेक्स से, ऐसा इसलिए क्योंकि इनको पास्ट में कहीं ना कहीं एक बार फेलियर मिला हुआ रहता है और मन में कहीं ना कहीं इसी बात को लेकर डर रहता है कि मैं दोबारा फिर से फेल ना हो जाऊं, और जिसके कारण से सेक्स से पहले इनका अंदर एक घबराहट सी चालू हो जाती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम के लिए भी इस दवा का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। या इसके अलावा जिन लोगों में थोड़ा सा माइंड डाइवर्ट होने से, कंडम पहनने से या फिर थोड़ा सा पोजीशन चेंज करने पर इरेक्शन गिर जाता है और वो जो इरेक्शन गिर जाता है एक बार और वो वापस आता ही नहीं है, तो इस तरह की समस्या बहुत लोगों में पाई जाती है। मैंने मेरा करियर में बहुत लोगों में इस तरह का प्रॉब्लम देखा है और इस कंडीशन में भी इस दवा का भरपूर इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों बहुत लोगों में लिंग का विकास सही से नहीं हो पाता है, उनका लिंग का साइज इरेक्शन के बाद दो इंच, ढाई इंच, तीन इंच तक रह जाती है और जिसके कारण से उनका महिला पार्टनर अनसेटिस्फाइड रहती है। तो फिर लिंग का साइज और गिर्थ दोनों ही बढ़ाया जा सकता है इस मेडिसिन से और लिंग की नसों में एक अलग तरह की मजबूती प्रदान कर सकता है ये मेडिसिन। इसके अलावा जिन लोगों में दाढ़ी मूछें सही से डेवलप नहीं हुआ है, उनका उम्र की अगर बात करें तो चौबीस पच्चीस वर्ष हो चुके हैं, जो उनका उम्र के एज के अकॉर्डिंग जो आना चाहिए था वो जो है नहीं आया है अब तक, तो इस केस में भी हम लोग इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनका बॉडी की विकास सही से नहीं हो पाया है, अंडरवेटेड रह गए हैं। पुरुषों की बॉडी में एक जो मसल मास होती है या फिर बॉडी का एक जो शेप होता है पुरुषों में, वो जो है कहीं ना कहीं मिसिंग होता है पेशेंट में, तो इस तरह का पेशेंट भी ये मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे उनका वेट भी बढ़ेगा और साथ ही साथ बॉडी में जो मसल मास की कमी है वो भी इससे दूर होगा। तो जिस दवा का मैं बात कर रहा था उस दवा का नाम है अश्वगंधा, अश्वगंधा मदर टिंचर। मैं पिक्चर लगा देता हूं ऊपर में, आप उसे देख लीजिए। आपको अश्वगंधा को मदर टिंचर में लेके आना है और उसका 20-20 बूंद सुबह, दोपहर और शाम को लीजिए, खाने से पहले लीजिए और हाफ कप या फिर एक कप नॉर्मल वाटर में मिलाकर लीजिए। इस दवा को आप कम से कम तीन से चार महीना कंटिन्यू इस्तेमाल करिए। आप देख पाएंगे जैसे ही इस दवा को लेते हुए पंद्रह से बीस दिन हो जाएगा, आप देखेंगे कि आपका बॉडी का अंदर एक अलग सी ऊर्जा पैदा हो रही है। आपका अंदर सेक्स करने की जो इच्छा नहीं थी, जो पूरी तरह गायब हो चुकी थी, वो जो है धीरे धीरे वापस आ रहा है। आपका मॉर्निंग इरेक्शन जो सुबह के समय लिंग में तनाव होता है पुरुषों में, वो जो पूरी तरह गायब हो चुका था, वो भी जो है धीरे धीरे वापस आ रहा है। आपका लिंग का अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड का सप्लाई बढ़ जाएगा, जो कि आप खुद फील भी करेंगे, आपको महसूस भी होगा। तो कहने का मतलब इतने सारे समस्याओं के समाधान सिर्फ एक दवा, वो है अश्वगंधा मदर टिंचर, जो कि एक प्लांट बेस्ड मेडिसिन है जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। और वैसे भी ये एक होम्योपैथी का जनरल मेडिसिन है, इसे कोई भी ले सकता है, बिना डॉक्टर के गाइडेंस में भी आप इसे ले सकते हैं। बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है। ना जाने कितने लोगों का इरेक्टाइल डिसफंक्शन, शीघ्र पतन की समस्या सिर्फ यही मेडिसिन से दूर हो चुका है। तो फिर इस वीडियो में मैंने आपको जो जो समस्याएं बताए हैं, उन सभी समस्याओं में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं आंख बंद करके। और अगर इस मेडिसिन के बारे में आपको और कुछ जानना है मुझसे, तो फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं उसका रिप्लाई दे दूंगा। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। So thank you very much and have a good day.